सो हेलो गाइस, तो कैसे हो आप सभी लोग और स्वागत है आप सबका एक और नए एपिसोड में। और आज हम फिर से एक बार खेलने वाले हैं Streamer Life Simulator. और हाँ, आप सबको याद होगा हमने इस वाला आइसलैंड पे ही छोटा सा घर लिया था और भाई इसके आसपास कोई घर मार्केट कुछ भी नहीं है। और तुम्हें मैं अंदर दिखा दूँ जो मेरा कंप्यूटर है, भाई ये अंदर वाला कंप्यूटर नहीं चलेगा। तुम सबने मेरे को कमेंट में बताया था एक टाइम पे खाली एक ही पीसी ऑन कर सकते हो तुम। तो मेरा जो भाई घर वाला है ना, मतलब जो हम जो रिच सोसाइटी में रहते हैं वो वाला मेरा ऑन हो रहा है कंप्यूटर। ये ऑन हो ना हो मेरे को इसकी कोई टेंशन नहीं है। तो पहले ना मैं चलता हूँ घर पे और मेरे बेचारे पेट्स वो भी भूखे प्यासे होंगे तो भाई उन्हें भी देखना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलो, और ये क्या भाई दो मिनट रुको, मेरी गाड़ी पहले भाई हैंड ब्रेक लगा हुआ था मेरी गाड़ी में, मेरे को याद आया। तो ठीक है, यहाँ पे एक रास्ता दिया, आज मैं इस वाले रास्ते से जाने की सोच रहा हूँ, बट एक सेकंड, ये मेरी गाड़ी गाड़ी निकल नहीं रही। दो मिनट रुको, मेरी कार यहाँ से निकल ही नहीं रही है। मेरे को लग रहा है ना ये फंस गई है या जगह छो भाई मेरी गाड़ी के लिए ना यहाँ की जगह छोटी है। और ये देखो कहाँ पे फंसी हुई है। दो मिनट, इसको ना मैं सही करता हूँ, इसको भेजता हूँ पहले, रुको रुको, इसको मेरे को ठीक करना है ना। ठीक है, इसको ना मैं अपने घर पे भेजता हूँ। फाइनली क्या घर पे पैसे लगेंगे, बट ये जाके ना एकदम से घर के पास खड़ी हो जाएगी। तो चलो, और वेट, ये क्या ये क्या था भाई, मतलब इनको मैंने सर्विस के पैसे दिए और ये मेरी गाड़ी को उल्टी खड़ा के चले गए बहुत तेज। दो मिनट रुको यार, इसको मेरे सीधी करने से अच्छा मैं इसको वहाँ घर पे ना भेज दूँ अपने। ठीक है, दो मिनट, यहाँ से ना पहले मैं करता हूँ अपने घर निकलता हूँ और फिर वहीं से ना मैं सर्विस वालों को बोल दूँगा कि मेरे इस वाले घर पे छोड़ दें। ठीक है, मैं अपने घर पे आ चुका हूँ। बस मेरे को क्या करना है कि अपने ना सर्विस वालों को बोलना है कि हमारी जो गाड़ी है वो मेरे घर पे छोड़ दें, जो कि आसान तरीके से अपने घर आ जाएगी अपनी गाड़ी भी, वो कोई टेंशन वाली बात भी नहीं है। कर तो दिया है मैंने वैसे, बट मेरे को ना अपनी गाड़ी यहाँ वहाँ दिखाई तो नहीं दे रही यार। मैंने यहीं पे मंगाई थी अपनी कार तो वैसे आ, यहाँ कहीं पे गाड़ी मेरी खड़ी नहीं है। और इनकी हेल्थ फूड भाई सब बराबर है, कोई टेंशन वाली बात नहीं, क्योंकि आज जाके मैं इनके खाने दे के जा रहा था। तो चलो मेरे को अपनी गाड़ी ढूंढनी है भाई, गाड़ी कहाँ गई मेरी? इस टाइम मैंने मंगाई तो थी, मैं ना कुछ टैक्सी बुलाता हूँ और सोच रहा हूँ वहाँ पहले ना चल के चेक करता हूँ कि मेरी गाड़ी वहीं तो नहीं खड़ी हुई। क्या पता यार ऐसा भी हो सकता है कि मेरी गाड़ी ना वहीं पे खड़ी हो। दो मिनट मैं आइसलैंड वाले हाउस पे चलता हूँ और वहाँ एक बार ना चेक कर लेता हूँ, कहीं पता लगे मेरी गाड़ी यहीं पे हो। तो ठीक है, मैंने मंगाई तो थी अपनी गाड़ी। और एक सेकेंड, यहाँ आसपास मेरी कार कहीं पे भी दिखाई नहीं दे रही है। तो मेरे को जहाँ तक लगता है मेरी गाड़ी आ चुकी होगी, मेरे को जहाँ तक लग रहा है आ चुकी होगी, बट यार वहाँ पे भी नहीं है। तो मैं अपने पहले वाले घर पे जाके देखूँ क्या? दो मिनट रुको, पहले ना अपने न्यू वाले घर पे देखता हूँ। यार मैंने बाय तो अभी यही टॉप का घर करा है और यहाँ पे मेरी कार को ना भाई डिलीवर करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए उन्हें, बट मेरे को मेरी कार दिखाई नहीं दे रही है इस वक्त। दो मिनट मैंने एक बार चेक कर लूँ।
यहाँ वहाँ कहीं पे भी नहीं है, पीछे साइड एक बार देख लेता हूँ। या भाई यहाँ तो बस ये दो बंदे चल रहे थे और यहाँ पे कहीं पे भी मेरी गाड़ी खड़ी नहीं है और मेरे डॉग साइड से मेरे पीछे आ रहे हैं। ये देखो दो मिनट, तुम अब फ्रीली घूमो यार, क्यों मेरे पीछे आ रहे हो? ये भी है कि ये भाई पीछे पीछे घूमते रहते हैं। काफ़ी अच्छा है यार इनका भी। तो चलो, और यहाँ मेरे को मेल आया किसी चीज़ का, आ, गाड़ी के रिगार्डिंग तो नहीं है मेल ये वाला। दो मिनट रुकना, ये जॉब के रिगार्डिंग है भाई, जॉब नहीं, मेरे पास पैसा इतना है तुम्हारी जॉब खरीद लूँ मैं। <laughs> ये पता नहीं क्या भाई जॉब देने। दो मिनट इन्हें ना फ्रीली करता हूँ पहले। और यहाँ से मेरे को लगता है अपनी गाड़ी को ढूंढने जाना पड़ेगा। और मेरी गाड़ी ना यहाँ कहीं कहीं पे भी नहीं दिख रही, सबसे महंगी कार थी अभी तक की मैंने जो ली थी वो। तो चलो ढूंढने चलते हैं अपनी गाड़ी को अपनी सिटी में। मेरे हिसाब से कहीं सिटी वाले अपार्टमेंट में ना आ गई हो, मेरे को जहाँ तक लगता है। वहाँ पे होगी तो चेक कर लूँगा, या फिर भाई आज मेरे को अपनी कार को ढूंढने ही जाना पड़ेगा, क्योंकि जो मेरी गाड़ी है ऐसे भाई नहीं हो सकती थी, गुम नहीं सकती थी। बट क्या बताऊँ, पता नहीं क्या सर्विस सेंटर वालों ने झोल करा कि मेरी गाड़ी मिली नहीं रही। अब देखते हैं भाई वो कहाँ पे मिलती है, किस हालत में होगी वो, मेरे को अभी कोई आइडिया नहीं है कि वो किस साइड है। ठीक है, मैं ना अभी जा रहा हूँ सिटी में, वहाँ देखेंगे अपार्टमेंट के पास, अगर वहाँ पे भी नहीं मिली अपनी कार तो फिर चलना पड़ेगा अपने नवे वाले घर पे, मतलब जो सबसे पुराना घर था वहाँ, नवे वाला घर बोल रहा हूँ बताऊँ मैं, तो वहाँ चलेंगे, उस गाड़ी को वहाँ से लेंगे, बस वहाँ से निकलना है। अगर वो गाड़ी मिल गई तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, नहीं मिली तो भाई कुछ भी नहीं कर सकते। और यहाँ के गाड़ी ड्राइवर की तरह मेरा भी भाई जो ड्राइविंग वाला सेंस है ना सस्ता हो गया। तो चलो मैं सिटी में तो पहुँच चुका हूँ, अभी के लिए मेरे को अपनी गाड़ी ढूंढनी है। ठीक है, यहाँ से चलता हूँ पहले अपार्टमेंट के पास। और एक सेकंड, वहाँ ना रेड कलर का मेरे को नहीं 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 ये तो भाई डिलीवरी बॉय की जॉब वाला शायद से था। ठीक है, यहाँ मेरे को आसपास कहीं पे भी मेरी गाड़ी नज़र नहीं आ रही है। यार मेरी कार कहाँ गई? रेड कलर तो देख के ना मेरे को अपनी गाड़ी नज़र आती है। और ये देखो, ये मेंटल ने बीच में लगा दिया अपनी गाड़ी को, इसने भाई मेरे को निकालना भी अपनी कार को, बट ये अलग ही है भाई सीन इसका। और वो देखो मेरे आगे से एक बंदा उड़ के गया है। दो मिनट रुको यार, इसकी गाड़ी को मेरे को ना हटाना पड़ेगा भाई, अलग ही जा रहा है ये बंदा भी। अरे ठीक है, अभी ना पहले इसकी गाड़ी से ना अपनी गाड़ी से निकलूँ और इसकी कार को ना पहले साइड करता हूँ। भाई फालतू की वैन लगा दी है इसने बीच में, एक तो मेरी गाड़ी नहीं मिल रही और ऊपर से इसकी वैन अलग मेरे को परेशान कर रही है। तो चलो अभी अपनी गाड़ी में बैठता हूँ और निकलते हैं भाई पुरानी वाली सिटी में। आ, तुम्हें पता लग गया भाई अपार्टमेंट के पास तो मेरी कोई भी कार नहीं है, पर अगर मेरे पुराने वाले घर पे मिलती है गाड़ी तो ठीक है। और मेरे को एक चीज़ पता लगेगा, क्योंकि हमारी कोई भी डिलीवरी है सर्विस की, मतलब कार कोर की वगैरह की, वो हमारी सीधा वहीं पे होती होगी मेरे को जहाँ तक लगता है। अगर वहाँ पे मिल गई हमारी गाड़ी, अगर नहीं मिली तो भाई एक तरह से उसे समझो लोस्ट है, हम घुमा चुके हैं अपनी कार और मेरे को नहीं पता वो कैसे घूमी है, बट सर्विस सेंटर वालों की गलती गिनी जाएगी वो। तो चलो चलते हैं पहले अपनी पुरानी सिटी में और ढूंढते हैं अपनी नवी कार। तो चलो गाइस फाइनली हम आ चुके हैं पुरानी सिटी में और यहाँ पे आते ही टक्कर होनी ज़रूरी थी। तो चलो यहाँ से ना पहले मैं निकलता हूँ और देखते हैं भाई पुराने वाले घर पे वहाँ पे ना डिलीवर करी हो हमारे सर्विस सेंटर वालों ने हमारी गाड़ी को। दो मिनट यहाँ से लेफ़्ट मुड़ना है मेरे को और अभी ना मेरी इस गाड़ी में तेल भी नहीं है क्योंकि ना मेरे को भरवाना पड़ेगा, बट कोई बात नहीं हम बाद में भरवा लेंगे, चल के बाद में नहीं मतलब साथ के साथ ही भरवा लेंगे। आ, मेरी गाड़ी यहाँ फंस चुकी है, दो मिनट यहीं से उतरता हूँ ना मैं, आ, सीधा चल के देख लेता हूँ, अगर वहाँ मेरी गाड़ी मिली तो ठीक, वरना भाई हमारी इतनी महंगी कार आज लॉस्ट होने वाली है। तो चलो यहाँ पे मेरे को भाई नहीं है, नहीं है, मेरे को लग रहा है वो गाड़ी पूरी तरह से गुमसुम हो चुकी है। और भाई ये जो पूरा सर्विस सेंटर वालों ने भाई अचार डाला है ना मेरी गाड़ी का, बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है इन पे। तो चलो भाई अभी के लिए ना अपनी इस गाड़ी में तेल तुल भरवाते हैं, क्योंकि अभी मेरे को एक नोटिफिकेशन भी आया है जिससे कि कारण भाई हमें पता लगता रहता है कि हमारी गाड़ी में तेल कितना है। तो इस बारी ना हमारी गाड़ी में तेल ख़त्म होने वाला है, तो मेरे को देखो तेल पड़वाना है पहले और फिर चलना है अपने घर पे। बट यहीं से पड़वा लूँगा, साइड में है तो पेट्रोल पंप, बट छोड़ो अभी के लिए मैं सोच रहा हूँ क्यों ना सिटी वाले से पड़वा लूँगा, और इतने तक तो मेरी गाड़ी चली जाएगी, इतना पेट्रोल तो है। तो चलो गाइस जल्दी चलते हैं, पहले सिटी में पेट्रोल पड़वाएंगे और फिर चलेंगे अपने घर पे। और हाँ I know मैं जानता हूँ कि जो गाड़ी है वो अब नहीं मिल रही, तो तुम सब कमेंट करके बताओ वो मेरे को गाड़ी कैसे मिलेगी भाई, बहुत ज़्यादा महंगी ली थी मैंने, तो मेरे को कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बता देना। तो चलो गाइस फाइनली मैं आ चुका हूँ पेट्रोल पंप के पास और यहाँ पे भरवाना है मेरे को पेट्रोल। दो मिनट रुको, मैं ना पहले पेट्रोल भराता हूँ यहाँ से। ठीक है, बस मेरी गाड़ी ना सही तरीके से लग जाए। ऑल डन भाई, कितनी ज़्यादा पास लगी है इस पेट्रोल पंप के। दो मिनट रुको, यहाँ से ना पहले फ्यूल भरता हूँ अपनी गाड़ी में। ठीक है, फुल कर दो भाई मेरी गाड़ी को। आज पैसा बहुत है, पैसा मेरे पास पैसों की कमी नहीं है। तो चलो अब चलते हैं सिटी में। और हाँ तुम्हें याद होगा मैंने बात करी थी कि जो हमारा सबसे नीचे वाला फ्लोर है उसे रेडी करना था, आ, वो पूरी तरह से रेडी नहीं है। मतलब यार मैंने उधर पे ना कोई सामान लगाया नहीं, बट मैं सोच रहा हूँ आज क्यों ना उसका काम भी मैं ख़त्म कर दूँ। देखो गाड़ी गुम चुकी है, I know, अब वो मिलेगी पता नहीं कब कहाँ और किस हालत में होगी वो गाड़ी, मेरे को कुछ आइडिया नहीं है। बट हाँ ये होगा अगर मिलती है तो हमारा फ़ायदा है, अगर नहीं मिलती तो बहुत ज़्यादा बड़ा नुकसान है। तो अब कर क्या सकते हैं, उसके अलावा अभी मैं चल के अपना नीचे वाला फ्लोर ज़रूर रेडी कर सकता हूँ। तो ठीक है अभी के लिए ना जल्दी चलता हूँ पहले सिटी में, और पास में ही सिटी वैसे इतनी दूर भी नहीं है। वो देखो हमारी सोसाइटी आ चुकी है और मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा रात भी हो चुकी है। तो चलो सोएंगे। और ये वैन वाला पता नहीं किसके घर में ठोक के बैठा है इस टाइम, भाई अलग ही है वैन वाले भी। तो ठीक है यहाँ मेरे डॉग्स कहाँ पे हैं, सा, सामने खड़े हुए मैंने फ्रीली करा था, बट ये सामने घूम क्यों नहीं रहे हैं। दो मिनट रुकना, ठीक है, यहाँ से उतरो भाई, वो अलग ही लगे हुए हैं, खेलने में लगे हुए हैं दोनों के दोनों। और यहाँ रात हो चुकी है तो चलो अभी के लिए पहले ना इन्हें मैं सोने के लिए भेजता हूँ और खुद भी चलता हूँ भाई, सोता हूँ पहले ना। यहाँ पे एनर्जी और भूखे भी काफ़ी ज़्यादा है, तो चलो तुम सब ना पहले सो जाओ भाई, वहीं पे सो गए हो दोनों। ठीक है, इन्हें ना खाना खुना ना इनका मंगा के मैं इनका खाना भी दे दूंगा। आज ना मैं इनका इनका ना काफ़ी सारा खाना मंगाने वाला हूँ। और रात हो चुकी है तो पहले ना मैं कुछ सामान मंगा के रख लेता हूँ, जो कि जिस जिस सामान की मेरे को ज़रूरत है। वैसे ये रहेगा ना, जैसे कि मैंने सामान मंगा लिया तो मेरे को और कोई सामान की ज़रूरत नहीं है। रात में सोऊंगा, सुबह तक मेरा सामान भाई घर के बाहर डिलीवर हो चुका होगा। ठीक है गाइस, फाइनली मैंने देखो डॉग्स के लिए खाना ऑर्डर कर दिया है। बस मेरे को अब जमा जोर से नीचे के लिए ना काफ़ी सारा सामान ऑर्डर करना है, तो वो भी ना मैं जल्दी जल्दी करता हूँ। यहाँ पे क्या डेकोरेट का सामान है और भी बहुत कुछ है, तो चलो मैंने पहले इसे ऐड टू कार्ट कर देता हूँ, फिर इसकी ना पेमेंट कंप्लीट कर दूंगा। तो फाइनली गाइस हमारी पेमेंट हो चुकी है कंप्लीट। सिक्सटीन थाउजेंड डॉलर का मैंने सामान मंगाया टोटल। अब तुम सोच सकते हो कितना ज़्यादा महंगा होगा। तो चलो चलते हैं अब सोने के लिए। और हाँ, सो के फिर मॉर्निंग तक मेरी डिलीवरी भी हो जाएगी भाई सामान की। तो ठीक है, सो लेता हूँ मैं पहले अपने बेड पे। तो ठीक है गाइस, सुबह हो चुकी है और सुबह के पूरे के पूरे कुछ भी नहीं बजे, मेरे को टाइम ही नहीं पता। तो चलो खाना खाना खाता हूँ। और ये जो फ्रिज में रखा हुआ खाना होता है ना, आ, देखो मेरी हेल्थ कितनी ज़्यादा डाउन होती है इससे। हाँ ज़रूर पेट तो भरता है, बट पता नहीं क्या सीन है। फूड कितना सेवेंटी नाइन परसेंट एक्सपायर डेट है इसकी। हाँ ठीक है, मतलब पूरी तरह से एक्सपायर हो चुका है, बट फ्रिज में रखे रखे कैसे एक्सपायर हो चुका है यार। फ्रिज तो मैंने बाय इसलिए करा है कि मेरा फूड भाई एक्सपायर ना हो। तो चलो यहाँ पर भाई साहब कितना सारा सामान है यहाँ पे। दो मिनट पहले अपने भाई डॉग्स का पेट भरता हूँ, फिर चलते हैं इन सारे सामान को लगाना है। देखो सेल्फ मंगाए हैं इसीलिए मंगाए हैं कि हम पेट फूड है वो सारा का सारा लगा पाएँ। तो चलो अभी ना पहले इधर पे मैंने काफ़ी सारा फूड उठा लिया है। तो कहाँ है मेरे भाई, आ जाओ जल्दी से, खाना तुम्हारे लिए बन के रेडी है। दो मिनट एक और ना हाथ में उठा लेता हूँ। ठीक है, अब पे चलना, बॉक्स के ऊपर भी नहीं चढ़ पा रहा मेरा बंदा। तो चलो अभी खाना वाना खिलाते हैं इन्हें। ठीक है ठीक है डन। ठीक है, इसका पूरा भाई एनर्जी फुल हो चुकी है, डन। और इसकी एनर्जी फुल करनी है, एनर्जी तो फुल है उसकी, बट उसका पेट फुल नहीं है। तो ठीक है अभी रुकना मैं दे रहा हूँ टाइलर भाई, टाइलर ना काफ़ी ज़्यादा गुस्सेल डॉग है मेरा यहाँ का। तो ठीक है अभी ना इसके लिए मैं सारी की सारी पेटियाँ अपने बैकपैक में रख रहा हूँ। तो चल भाई तू भी पेट भर और यहाँ से चल घूमने घूमने भाग जा, अब यहाँ से निकल जा, फ्रीली घूम, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो देखो यहाँ पे मैंने काफ़ी सारे सेल्फ मंगाए हैं और भी बहुत सारा सामान है। तो चलो पहले ना मैं यहाँ पे सेल्फ लगाता हूँ। सेल्फ को मेरे को देख के लगाना पड़ेगा यार, किस साइड लगाना चाहिए सेल्फ को। और ठीक है एक सेल्फ ये हो गया। और क्या है यहाँ पे भाई, ये बड़े वाला सेल्फ इसको यहाँ पे लगाता हूँ। देखो यार मेरे को सोच समझ के सब कुछ लगाना पड़ेगा, जिससे कि हमारा ये वाला रूम है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगे। अभी देखो मैंने सेल्फ वगैरह मंगाए हैं, अभी कोई डेकोरेट का सामान ज़्यादा मंगाया नहीं है, बट वो भी ना मैं साथ के साथ ऑर्डर कर दूंगा। तो चलो अभी ना यहाँ पे करता हूँ, इसको लगाता हूँ यहाँ पे।
ठीक है, इन पे ना मैं डेकोरेट के लिए कुछ रखूँगा ऊपर की साइड जो देखने में ना अच्छा लगे। और यहाँ पे भाई ये वाला सेल्फ काफ़ी ज़्यादा बड़ा है और उसमें जगह काफ़ी थी, इसलिए मैंने सोचा ये वाला सेल्फ हमें ऑर्डर कर देना चाहिए। तो चलो, और इसमें रखूँगा मैं डॉग फूड, जो कि तुम्हें पता है डॉग फूड के लिए भाई कुछ ना कुछ सामान तो चाहिए जिसमें हम डॉग फूड रख सकें, और यही सेल्फ है वो जिसमें कि डॉग फूड ज़्यादा से ज़्यादा आ पाएंगे। तो चलो, और ये क्या सी भाई अच्छा फ्रिज है, हाँ मेरे को फ्रिज देख के लगाना पड़ेगा यार किसी साइड। तो चलो अभी देखो मैंने इस फ्रिज को इस सेल्फ के पास लगा रहा हूँ, बाकी देखते हैं अभी धीरे धीरे करके जो जो सामान उठा रहे हैं ना उन सबको हम लगाएंगे। और ये मेरे हिसाब से स्मोक का फ्रिज है, इसका नाम स्मोक है, फ्रिज का मतलब कंपनी इसकी स्मोक है। अब तुम समझ जाओ भाई कितनी खतरनाक कंपनी होगी ये। तो चलो अभी इसमें क्या है, वॉशिंग मशीन मंगाई थी मैंने, दो वॉशिंग मशीन मंगाई थी, जिससे कि अगर मेरे पास कपड़े काफ़ी होंगे तो मैं ना उसको उसके अंदर वॉश कर पाऊँगा। तो चलो इनको भी रखता हूँ मैं जल्दी से अंदर ले जाके, मेरे को रखना है इनको वॉशरूम में। तो ये रहा हमारा वॉशरूम, तो इसमें ना इसको मैं जल्दी जल्दी रख देता हूँ, दो मिनट को। यहाँ पे ना फाइनली इसको रखो, ठीक है। यहाँ पे मैं अपने कपड़े वपड़े आराम से धो सकता हूँ। और सबसे ना ये रेड वाली है ना जो सबसे ज़्यादा महंगी, यही वाली मशीन है वॉशिंग मशीन। बाकी तो ये जो ब्लैक वाली है ये थोड़ी बहुत सस्ती है इससे, और कुछ नहीं। और एक और है वो शायद से इन दोनों के बराबरी प्राइस है उसका, या शायद से इनसे सस्ती है। तो चलो, और यहाँ मेरे कपड़े कितने ज़्यादा गंदे हो चुके हैं, बट एक फ़ायदा है कि मैं अपना साथ के साथ अपना सारा का सारा कपड़ा वॉश कर पाऊँगा। तो ठीक है, अभी ना मैं इसको भी इससे डालता हूँ, इसको भी वॉश के लगाता हूँ। मेरी दोनों की दोनों मशीनें चल चुकी हैं इस टाइम, और हमारे जो क्लोथ्स हैं वो भाई अच्छी तरह धुल जाएंगे। तो चलो अभी ना मैं और भी सेल्फ लगा लेता हूँ। यहाँ पे यार काफ़ी सारे सेल्फ हैं, टाइम काफ़ी ज़्यादा लगेगा और मेरे को और भी बाकी सामान लेके आना है, तो उसके लिए भी थोड़ा बहुत देखना पड़ेगा। तो चलो पहले ना मैं इसे जल्दी जल्दी लगाता हूँ और फिर तुम्हें सबको दिखाता हूँ भाई ये देखने में कैसा लगने वाला है। तो फाइनली गाइस काम खत्म हो चुका है। यहाँ पे देखो मैंने एक फायर प्लेस लगाया है, बहुत बड़ा महंगा था काफ़ी ज़्यादा, और वहाँ पे दो फ्रिज लगाए हैं, सेल्फ सेल्फ वगैरह लगाए हैं, मतलब ज़्यादा कुछ लगाया नहीं, डेकोरेट करूँगा ना तब काफ़ी कुछ दिखेगा तुम्हें। तो चलो यहाँ पे देखो डॉग फूड है जो कि मेरे को वहाँ पे रखने हैं सारे के सारे। तो मैंने ना पहले उठा लेता हूँ, मेरे को काफ़ी ज़्यादा इन सबको लगाने में टाइम लगेगा। और मैंने टोटल, तुम मानोगे नहीं, मैंने टोटल फूड डॉग का मंगाया है सिक्सटी सिक्सटी फूड ऑर्डर करा है भाई डॉग्स के लिए खाली, तो इनके लिए लगाना है मेरे को। तो ठीक है, ये वाले सेल्फ काफ़ी ज़्यादा सही रहेंगे और इनको मेरे को साइड साइड में लगाना है तो आराम से लगा लूँगा। तो चलो ये वाला पहले काम ख़त्म करता हूँ और फिर आज हमने एक और सामान ख़रीदना है जो कि तुम्हें पता होगा डेकोरेट का, जिससे कि हमारा थोड़ा बहुत अच्छा लगेगा यार ये वाला रूम। तो चलो सेल्फ वगैरह सब कुछ लग चुके हैं, अभी मैं इसको भी लगाता हूँ और फाइनली अपना सामान जो भी मतलब काम है उसे ख़त्म करता हूँ। ठीक है गाइस, फाइनली हमारा रूम हो चुका है रेडी, डेकोरेट का रहता है अभी सामान अभी लगाया नहीं। देखो यहाँ की तरफ सेल्फ सेल्फ वगैरह लगाए हैं, यहाँ फ्रिज, फायर प्लेस और अंदर भी सामान है। और एक और जगह मैंने कुछ एक सेल्फ और वगैरह रखा हुआ है और नीचे वाली जगह मैंने पूरी तरह से ना फुल कर दी है। तो चलो अभी चलते हैं, जल्दी से सोएंगे, बट उससे पहले नहा लेते हैं और भाई वॉशरूम वॉशरूम कर लेता हूँ। तुम्हें पता है ये सब भाई यूज़ करने के लिए लाया हूँ, इतने महंगे पैसे खर्च करे हैं मैंने, तो यूज़ तो हमें करना ज़रूरी है ना। तो चलो फाइनली मेरा काम ख़त्म होता है, यहाँ पे स्टोर को क्लोज़ करो भाई।
और चलते हैं पहले सोने के लिए। तो ठीक है, यहाँ पे सो लेता हूँ पहले। तो फाइनली सुबह हो चुकी है और अभी मेरे को और भी बहुत सारा काम है। तो चलो ठीक है, अभी के लिए काम ख़त्म करते हैं। और जो ऑर्डर करना था मेरे को डेकोरेट का सामान वो मैं वगैरह कर लेता हूँ। तो ठीक है, इसे क्लोज़ करो पहले। हाँ, अपनी सीट पे बैठते हैं और यहाँ पे जो डेकोरेट का सामान मंगाना था वो ऑर्डर करता हूँ मैं। मेरे पास कितना टोटल पैसा है, हाँ मेरे को पैसा भी देखना पड़ेगा पहले। यहाँ पे मेल्स आई हैं, नोट पैड, इलेक्ट्रिसिटी बिल, क्या सीन चल रहा है यहाँ पे भाई। बिल, बिल्स की पेनल्टी लगी हुई है मेरे को। और मतलब कम से कम मेरा अभी सात या आठ हज़ार के बिल्स टोटल हो चुके हैं मेरे। नेट का बिल नहीं भरा और भी बाकी बिल्स हैं वो मैंने अनपेड छोड़ रखे हैं। तो चलो कोई बात नहीं। और यहाँ पे मेरे पास क्रिप्टो सिक्स हंड्रेड टोटल हो चुका है ओनली। तो ठीक है, यहाँ पे सारा ख़त्म करता हूँ और मेरे पास थोड़ा बहुत पैसा हो चुका है इस टाइम। तो मेरे पास देखो जितना बैंक अकाउंट में पड़ा होगा, वॉलेट में पड़ा होगा, उसको भी मैं डालने वाला हूँ इस टाइम। और उसमें अपने एटीएम में डाल दिया। मेरे पास ऐसे फोर्टीन थाउजेंड डॉलर हैं। तो इतने में मेरे हिसाब से ये अपना जो ये डेकोरेट का सामान है वो वगैरह सारा कुछ आ जाएगा। और यहाँ मैं कुछ कपड़े भी मंगा लूँगा जिसकी मेरे को ज़रूरत है। तो चलो यहाँ पे ना पहले मैं मतलब अपनी जो भी ऑर्डर करना है उसे ऐड टू कार्ट करता हूँ और उसकी करता हूँ पेमेंट जल्दी से। ठीक है गाइस, देखो यहाँ पे ना सतारह हज़ार डॉलर का प्राइस बनाया है इसका पूरी कंप्लीट पेमेंट। और मेरे पास है ट्वेल्व थाउजेंड डॉलर। तुमने पिछला मतलब देखा होगा जब हम ऐड टू कार्ट कर रहे थे इतने ही पैसे थे मेरे पास, फोर्टीन थाउजेंड डॉलर मेरे को लगाता है, बट मेरे पास ट्वेल्व थाउजेंड डॉलर थे। और क्रिप्टो भी ज़्यादा का हुआ नहीं। आ, मेरे को यार सेवनटीन थाउजेंड डॉलर चाहिए, मेरे पास है थर्टीन थाउजेंड डॉलर। या मैं वेट करूँ क्रिप्टो का? आ, नहीं तो मेरी स्टोरेज में रुको सामान पड़ा हुआ है, मैं उसको भी तो सेल कर सकता हूँ। एक सेकंड, मैं सोच रहा हूँ क्यों ना हमारा जो सामान पड़ा है उसको ना मैं सेकंड हैंड शॉप पे सेल कर दूँ, उससे जितना भी पैसा मिलेगा शायद से मेरी हेल्प हो जाएगा भाई नीचे वाले कमरे के लिए। तो चलो यहाँ देखो एक कंप्यूटर भी है, हाँ इसमें इसमें सामान लगा हुआ है यार, इसको ही मैं ले जाता हूँ वहाँ पे, बट कोई फ़ायदा नहीं था। तो ठीक है, अभी ना इसको मैं ऐड करता हूँ अपने इस कार्ट में और इन सारे के सारे सामान को लेके चलते हैं अपने भाई सेकंड हैंड डीलर के पास और वहाँ पे सेल करेंगे। तो चलो अभी ना मैं जल्दी चलता हूँ। ये भाई जॉब वालों का ही होगा मेल, वो हमेशा मेरे को मेल करते रहते हैं और बुलाते रहते हैं कि भाई जल्दी से आओ, काम वाम वगैरह कर लो, पैसे वैसे कमा लो। हमें नहीं जाना भाई, बहुत पैसा है हमारे पास। और एक मेरे को पता क्या लगा था, वो दूर गाड़ी खड़ी है वो हमारी है, बट भाई ऐसा धोखा हुआ मेरे साथ। तो ठीक है भाई, इनका ट्रंक कब काम आएगा, अपने कार का ट्रंक भी काफ़ी ज़्यादा कम यूज़ करते हैं, बट कोई बात नहीं, आज यूज़ होने वाला है ये ट्रंक। तो चलो इसको रखो। अभी मेरे को यार लाइव स्ट्रीम करके अपनी स्किल्स इतनी बढ़ानी है कि मैं काफ़ी और सामान ले सकूं। तो ठीक है, अभी ना मैं जल्दी चलता हूँ, यहाँ पे इसके अंदर जाते हैं, मतलब जो सामान मेरे को सेल करना है यहाँ पे मैं इसको रख सकता हूँ। हाँ ठीक है, केस के इसको भी मैं रख सकता हूँ अपने पास। स्टूडियो लाइट्स हैं, ग्रीन स्क्रीन से ऐसे मेरे पास दो पड़ी होंगी। हाँ मेरे पास ग्रीन स्क्रीन दो है ना, इसको उठाओ, ठीक है। मेरे पास सारा का सारा काम ख़त्म हो चुका है, मेरा मतलब सारा सामान ख़त्म हो चुका है मेरे स्टोरेज में। और इस टाइम मेरे पास जितना भी सामान है मैं जा रहा हूँ उसे सेल करने के लिए। तो चलो अभी ना मैं जल्दी से चलता हूँ, उसे सेल करता हूँ डीलर के पास। और हाँ देखते हैं डीलर हमें कितने ज़्यादा पैसे चाहिए देगा। मेरे को सेवनटीन थाउजेंड डॉलर चाहिए, अगर इतने ना मिले तो मेरे को एक दो सामान सही में बोलूँ काटना पड़ेगा। तो चलो अभी ना यहाँ से चलता हूँ लेफ्ट की साइड और राइट की साइड डीलर की शॉप है। तो वो देखो सामने तुम्हें दिख चुकी होगी और मैं ना एक बंदे को उड़ा चुका हूँ इस टाइम। हाँ रुको भाई, यहाँ से ना मैं पहले अपनी गाड़ी को सीधा कर लूँ, इंपॉर्टेंट है वो काफ़ी ज़्यादा। तो ठीक है भाई इससे बातचीत करते हैं और कितने का ये सेल करेगा वो देखते हैं भाई। तो चलो अभी ना मैं इसको जल्दी से देता हूँ, ये सामान जितना लाया हूँ पहले उसको मैं देता हूँ, ठीक है। आ, ये मैं काफ़ी नवा नवा सर सामान लेके आया हूँ आपके लिए, सेकंड हैंड है बट आपको इसकी ज़रूरत पड़ सकती है, कभी आप कहीं पे भी बेच सकते हो। और सारा का सारा नवा माल है। तो ठीक है, मेरे को कितने पैसे देगा? बारह सौ। इससे बार्गेनिंग करूँ क्या, थोड़ा बहुत बढ़ा दे शायद से, नवा ही सामान है, शायद से इसकी बार्गेनिंग तो कर ही ले गए। तो चलो अभी ना इसकी बार्गेनिंग करता हूँ। और देख भाई ये तो एट्टी एट परसेंट गुस्सा है, कैंसिल है बार्गेनिंग। और ये कितने नाइन्टी थ्री डॉलर इसने घटा दिए, बट कोई बात नहीं, अभी मैं कुछ भी नहीं कर सकता। तो चलो एक हज़ार डॉलर तो हमें मिल ही गए हैं टोटल। और यहाँ पे देखो थोड़ा बहुत और सामान पड़ा है, उसे भी मैं रखता हूँ। मेरे पास इस टाइम हो जाएंगे फोर्टीन थाउजेंड या फिफ्टीन थाउजेंड डॉलर तो आसपास चले जाएंगे। तो चलो ये जितना सामान कार्ट ट्रंक में है इसको सेल करते हैं और देखते हैं कितना पैसा हमें मिल जाएगा। और ठीक है सर, ये भी मेरा नवा ही सामान है सी पी यू का, प्लीज़ इसका प्राइस अच्छा लगाना। तो चलो दोनों की दोनों रैम लगाओ यहाँ पे। और बार्गेनिंग करूँ क्या यार, डर लगता है इससे बार्गेनिंग करने में, सही बोलूँ तो, बट कोई बात नहीं। हंड्रेड भाई बहुत ज़्यादा गुस्सा है इसमें तो, बार्गेनिंग में पता नहीं सौ दो सौ डॉलर ना घटा, भाई सिर्फ पचपन डॉलर घटाया, अच्छा हुआ। तो चलो यहाँ पे कम ही घटाया था, बट मैंने बार्गेनिंग करके ना सारा पैसा अपना बचा लिया है। चलो गाइस निकालते हैं अपनी गाड़ी को और चलते हैं फिर से घरों से घर के लिए। मैंने गाड़ी निकाली, सामने मेरा ना तुम्हें दिख रहा होगा विंडो के अंदर दो मीटर को। अभी मैं दिखाता हूँ, पहले ना इस गाड़ी को निकालूँ भाई जल्दी से। ठीक है, थोड़ा टाइम लग गया इस गाड़ी को निकालने में, बट कोई बात नहीं, हमारी कार निकल चुकी है। भाई ये ये अभी भी यहीं पे मरा पड़ा है भाई, हाँ बेहोश है शायद से, वो गाड़ी की टक्कर लगी उसे तो वो बेहोश हो गया। तो चलो भाई पेमेंट कंप्लीट करनी है और मेरे को देखना पड़ेगा मेरी पेमेंट बनी कितनी थी, सेवनटीन थाउजेंड डॉलर बनी है ना। तो मेरे को देखना पड़ेगा भाई, सारा हिसाब किताब करना पड़ेगा। एक तो मेरी गाड़ी अलग हो गई है और इन, भाई इनका क्या हाल हो रखा है दो मिनट रुको, इन्हें खाना वाना खिला दूँ क्या अभी, ज़रूरी है यार वैसे खाना खिलाना। तो चलो अभी ना मैं जल्दी से, ये ये मेरे पीछे आ रहा है क्या? मेरे को लगा भाई टफ़ी मेरे पीछे आ रहा है, बट कोई बात नहीं। तो चलो टाइसन है शायद से उसका नाम, एक का नाम टाइलर है, एक का नाम टाइसन है, टफ़ी किसी का नाम नहीं रखा मैंने। तो थोड़ा बहुत डॉलर यहाँ पे भी कलेक्ट हो चुके हैं, आ, इसको करते हैं। और मेरे पास फिफ्टीन थाउजेंड डॉलर है इस वक्त। तो ठीक है गाइस, यहाँ पे मैं ना बैंक का जितना भी पैसा है मतलब वॉलेट वाला, और ये ये मेरे पीछे क्यों आ रहा है, एटीन हंड्रेड तो इधर पे भी मेरे पास बचे हुए हैं दो मिनट को।
यहाँ पे ना पहले मैं ऑर्डर कंप्लीट मतलब सारा का सारा पैसा डालता हूँ एटीएम में। सेवनटीन थाउजेंड पूरा हो चुका है मेरे पास। और मेरा पता नहीं भाई टाइसन क्यों आया, उसे शायद से काफ़ी ज़्यादा भूखा है, उसे खाना वाना देना है। तो चलो यहाँ पे पहले पेमेंट्स देखता हूँ और ज़रूरी होगा ना वही मंगाऊंगा, फालतू का कुछ नहीं मंगाने वाला वैसे मैं। तो ठीक है, यहाँ सेवनटीन थाउजेंड का डॉलर बने थे और यहाँ पे ना मैं सोच रहा हूँ कुछ कैंसिल कर दूँ। तो ठीक है, मैंने दो आइटम्स कैंसिल कर दिए हैं, बाकी मैंने सारा का सारा सामान मंगा लिया है और मेरे पास तब भी टू थाउजेंड डॉलर बचे हुए हैं क्योंकि मैंने दो आइटम्स भाई करे सस्ते, मतलब बाई नहीं करे तो उनका काफ़ी ज़्यादा मेरा पैसा बच गया। तो ठीक है, अभी ना इनको खाना वाना खिलाता हूँ, फिर इन्हें सोने के लिए भेज दूंगा जिससे कि इनकी ना एनर्जी काफ़ी ज़्यादा बचेगी। तो चलो जल्दी जल्दी ना मेरे को इसको बैकपैक में रखना है और फास्ट ना इन दोनों को खाना खिलाना है। चलो गाइस फाइनली भाई इन्हें खाना दे देते हैं। देखो मैंने बैकपैक में रख लिया है, बार बार दिखाऊँ तुम्हें कि हाँ मैंने भाई सारे कैंस रखे हैं, बट तुम भी थक जाओगे देख देख के। तो ठीक है, इसकी एनर्जी देखो फुल करनी है। एनर्जी फुल करने के लिए मैं एक काम कर सकता हूँ, इन्हें सोने भेज सकता हूँ। तो चलो हम भी सोते हैं, अपनी एनर्जी फुल करते हैं और हाँ अपना काम ख़त्म करते हैं डेकोरेशन का। तो ठीक है गाइस, सारा का सारा सामान आ चुका होगा मेरा इस वक्त और हाँ आप चलने वाले हैं हम नीचे। तो चलो अभी ना जल्दी मैं फास्टली भाग के जाता हूँ और यहाँ पे मेरा सेल्फ पूरा का पूरा ख़त्म हो चुका है और यहाँ मेरे सारे के सारे प्रोडक्ट आ चुके हैं जैसा कि मुझे लगा था। तो चलो, और ये क्या है भाई, ये मास्क है। अच्छा अच्छा, ये काउ मास्क है, इसको मैं ऐसे लगा नहीं सकता क्या ऊपर? मेरे को लगा यार ये मैं लगा सकता हूँ, बट एक सेकेंड, ये डेकोरेशन का सामान है तो शायद से इसको मैं ऐसे रख सकता हूँ सिंपल तरीके से, तो ये फ्रंट पे अच्छा लगेगा ना। तो चलो जितना सामान है, और भाई ये गिटार है, तो जितना भी भाई डेकोरेट का सामान है सारा ना पहले निकाल लेता हूँ। और हाँ इसको पहले मैं अपने रूम को ना डेकोरेट कर लेता हूँ नीचे वाले को, और फिर तुम्हें दिखाता हूँ हमारा जो पूरा डेकोरेट का रूम है वो कैसा लगेगा। तो चलो मैं अपना जल्दी से काम खत्म करता हूँ, नहीं तो ये वीडियो भी काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो जाएगी। तो गाइस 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 हमारा पूरा रूम हो चुका है डेकोरेट और यहाँ देखो भाई फ्रंट की साइड मैंने गिटार वगैरह लगाए हैं और वहाँ भाई एम फोर सिक्सटीन लगाई थी। यहाँ देखो कुछ डॉल्स हैं और एक व्हेल मछली लगाई है। यहाँ पे स्पेसशिप लगाया मैंने सेल्फ के ऊपर, और यहाँ तो डॉग का फूड है। यहाँ भाई देख रहे हो ना स्कोप लगा हुआ है काफ़ी अच्छा। और यहाँ पे मैंने एक अलादीन का जिन वाला लगाया है जिसे विश कर सकते हैं। ऊपर की तरफ गन है और अंदर भी एक और सामान है। ये देखो भाई यहाँ कोने में भी थोड़ा बहुत सामान है जहाँ की मैंने वास रखा है। ये वाला रूम पूरा का पूरा खाली है। तो अपना देखो पूरा नीचे का रूम तो रेडी हो चुका है और यहाँ वॉशिंग मशीन्स हैं काफ़ी ज़्यादा। तो चलो यहाँ पे देखो सारा काम कंप्लीट हो चुका है और इसी के साथ ये वाला एपिसोड भी कंप्लीट हो चुका है हमारा, मतलब ख़त्म करते हैं और अगले वाले एपिसोड में देखते हैं आगे क्या कर सकते हैं हम। तो चलो गाइस इस वाले एपिसोड को यहीं पे एंड करते हैं। और हाँ अगर आप सबको वाला एपिसोड काफ़ी ज़्यादा पसंद आया तो जल्दी से जल्दी लाइक करो, चैनल को Subscribe करो, हाँ Share कर देना अपने दोस्तों के बीच। मिलते हैं अगले वाले एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।